अलो दोस्तों आज पूरी का दूसरा दिन है आज सुबह मॉर्निंग में हमने बीच में काफी फंड किया और वहां पे नहाए भी लगबन दो तीन गंटे तक हम लोग वहां पे इंज्वाय करते रहा है और अभी हम लोग काफी ठाख चुके हैं तो सूच रहे थे कि सोने से पहले थोड़ा सा लंच कर लिया जाए तो अभी हम होटल पुरी के रेस्टौरेंट में आए हुए हैं और होटल कुरी में ही हमारा एकॉमडेशन है तो आभी मैं रूम टूर और वोटल का व्यू दिखाऊंगा लेकिन उसके पहले यहां जो रेस्टोरेंट है उसमें जो फैसलिटीज है मैं आपको दिखाना चाहूंगा और यह देखिए रेस्टोरेंट है होटल कुरी का आप देख सकते है काफी अच्छा रेस्टोरेंट है यह सारी फैसलिटीज है और यह दिखिए यह एक्वेरिम भी बना हुआ है जिसमें फिश है यह देखिए फिश है काफी इच्छी है पाकी कोली यहां पर बहुत जादा अच्छी है आभी भी आ चुकी है तो यह जो रेस्टोरेंट है वो काफी अच्छा है और यहां पर फैसलिटीज ही काफी अच्छी है सिर्फ यहां पर यह पर यहांच्छी है जाए श्रीज कोई और यहां जाए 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 डिटीज है जाए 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 झाल जो तो जाल जाल, जाल अभी हम लोग है ओटल पूरी में और जो की पूरी बीच के जस्ट सामने है और मैं दिखाना चाहता हूँ यह हमारे रूम के जस्ट बाहर का व्यू है यह देखिए जस्ट बाहर का व्यू है और यह यहां पे सोपा लगा हुआ है हमारा है रूम नंबर एड़ चीरो बाड़ तो चलिए चलते हैं मैं आपको अपने वोटल के रूम का रूम प्रूट करा देता हूं कि यह रूम कैसा है और इसमें क्या-क्या चीचे एवलेबल है दोस्तों यह है रूम नंबर एड़ जी रोवन जब हम इसके अंदर चलेंगे तो यह पूर बैडड रूम है जैसा कि आ अब है क्या कि गर के सारे लोग बीच पे गए हुए हैं जो जस सामने हैं तो वह भी मैं आपको दिखाऊंगा तो यह थोड़ा सा अस्त वैस्ता इसको जला एग्नोर करिएगा बाकी यह एसी लगा हुआ है और इसके आप फिनिशिंग देखे बहुत ही ज्यादा बहतरीन है और इसके आप सामने देखेंगे तो यह कवर्ड है समान रखने के लिए जो काफी अच्छा है और यह मिरर है ताकि आप इसमें अपने आपको त्यार कर सकें बाकी यह टीवी लगा हुआ है एलजी का और आप देख सकते हैं इसमें एक तुरिश्वी है और एक छोटा सा ड् और इसमें हम लोग चार मेंबर हैं और मैं आपको एक चीजी और दिखाना चाहूंगा कि यहां पर जैसे कि आप रूम का डोर ओपन करते हैं तो एक सोफा मिलेगा जो फ्ली बेड़एड है और अगर मैं आपको बातरों के बारे मिद दिखाना चाहूं तो यह बगती ज्या तो यह एक fully AC four bedded room है बाकी मैं दिखाना चाहूंगा इस जो AC room की quality क्या है actually यह जो room है यह हमारे बीच के just सामने है मैं आपको इसका view दिखाता हूँ चले दिखाता हूँ मैं आपका view देखे इस room का जैसे जो ओपन करेंगे तो यह main सड़क है और इसके बाद आप दिख सकते हैं यह पूरी बीच है जहाँ पर काफी crowd इकटा है आप देखे दूरा नजारा जहाँ ज्यादा अच्छी location है इसकी यह आप देख सकते हैं और यह जो hotel है वह इसके अलग-अलग दोस्तों मैं अप पूरी होटल के सामने कभी आप दिखाता हूँ तो यह आप देख सकते हैं पूरी होटल है जिसकी यह central building है इसके आप राइट में देखेंगे तो एक building है और रफ में एक building है तो तर मिलाकर यहाँ पे तीन building है और इसमें AC और non AC rooms available है और बीच में आप देखेंगे यहाँ पर reception और क्या करते है रेसुड़ेंट की सुविधा available है बाकी चलते हैं बीच की तरफ और देखते हैं कि घर के बाकी मेंबर्स क्या कर रहे हैं मैं यहाँ पर तयार होनी के लिए आया था क्योंकि अब कर रहे हैं तो कफले काफी खराब हो गयते तो जब भी आप बीच की तरफ आए तो टी-शेट्स और लोगर पहन करके आए और क्योंकि उसमें काफी आपको अगर अपना आने के इरादे से आ रहे हैं तो कपड़े ज्याद आच्छे पहनने के आने की ज़रूत नहीं है बाक नहीं हमने सुबह संद्राइज देखा था यहां पर और वहां पर सारे लोग बैठे हुए हैं और वह देखते काफी लोग इंजुआये करते हुए और जो बीच में लहरे हैं वह बहुत तेजी से आ रही है तो चले चलते हैं बीच की तरफ और देखते हैं कि बाकी सब